क्रिकेट के इतिहास में आज तक सिर्फ दो ही टीमों ने राज किया। 1970-80 के दौर में वेस्ट इंडीज ने क्रिकेट पर राज किया और उसके बाद दूसरी टीम थी ऑस्ट्रेलिया। सन 2000 से लेकर 2010 तक क्रिकेट में पूरी तरह से ऑस्ट्रेलिया ही छाया था। ऑस्ट्रेलिया को उस समय हरा पाना नामुमकिन था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया का घमंड, ऑस्ट्रेलिया का गुरूर को हमेशा भारतीय टीम ने तोड़ा है। आज भी हम ऐसी ही एक कहानी के बारे में चर्चा करेंगे जहां पे स्टीव वॉ, मैकग्राथ इनके आंसू में, आंखों में आंसू आ गया था। उस दौर में लगातार तीन विश्व कप का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने जीता, 1999, 2003, 2007। ऑस्ट्रेलिया मतलब उस समय ऐसी टीम थी, ऑस्ट्रेलिया के सामने खड़े होने से भी लोग कतराते थे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया सिर्फ एक ही चीज़ जानती थी, जीतना जीतना और हर हाल में जीतना। ऑस्ट्रेलिया टीम का गुरूर इस तरह से भारतीय टीम ने तोड़ा था कि उन्हें उस सदमे से निकलने में कई दिन लग गया था। स्टीव वॉ की टीम भारत दौरे पे आई थी 2000-2001 में, और स्टीव वॉ का सपना था, ऑस्ट्रेलिया टीम का सपना था कि भारत के सरजमी पे 30 साल बाद टेस्ट सीरीज पे कब्जा करना, टेस्ट सीरीज को जीतना। इस पे आखिरी बार 1970 में ऑस्ट्रेलिया टीम ने इंडिया को इंडिया में हराया था। उसके बाद तीन दशक निकल गए, कई दौरा हुए, लेकिन ऑस्ट्रेलिया इंडिया में आके कभी भी जीत नहीं पाया। और ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत बहुत ही खतरनाक तरीके से होती है। जब 2000-2001 में टेस्ट श्रृंखला शुरू हुई, तीन टेस्ट मैच की श्रृंखला थी। पहला मैच ऑस्ट्रेलिया ने बड़े आसानी से भारत को हरा दिया था। दूसरा टेस्ट इतिहास बन गया, क्योंकि भारत ये टेस्ट हार चुका था, कोई उम्मीद नहीं थी। क्रिकेट इतिहास के 100 साल के इतिहास में इससे पहले सिर्फ एक बार हुआ था, लेकिन इस बार इतिहास को ये मंजूर नहीं था। इतिहास इस बार इतिहास को बदलने के लिए इतिहास के साथ लड़ाई कर रही थी। और वो टीम थी, वो टीम इसलिए भी इंपॉर्टेंट थी क्योंकि ऑस्ट्रेलिया विजय रथ पे सवार थी। कई सालों तक ऑस्ट्रेलिया हारा नहीं था। लगातार 16 टेस्ट मैच जीतने के बाद भारत टीम में उस श्रृंखला में दूसरा मैच खेल रही थी। ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए कोलकाता टेस्ट में 440 रन के आसपास यहाँ पे बना लिया। उसके बाद भारतीय टीम यहाँ पे एक सौ इकहत्तर रन, एक सौ सत्तर रन पे ऑल आउट हो गई और भारत को यहाँ पे फॉलो ऑन खेलना पड़ा और इन्हें यहाँ पे भारत को फॉलो ऑन दे दिया। और पूरे क्रिकेट इतिहास में 100 साल में इससे पहले सिर्फ एक ही बार हुआ था कि कोई टीम फॉलो ऑन देने के बाद हारी थी। और उस मैच में राहुल द्रविड़, वीवीएस लक्ष्मण, इसके बारे में क्या ही कहना, इस बारे में आप सबको पता है, हम इस बारे में चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि स्टीव वॉ और उसकी टीम पहला टेस्ट में जीत चुकी थी, दूसरा टेस्ट में जीतने के कगार पे ही खड़ी थी। और 30 साल का उनका इंतजार था कि इंडिया में जाके हमें सीरीज जीतना है।
उम्मीद लेके आए थे, दर्शकों का उम्मीद था स्टीव वॉ, और उस समय उनके पास बॉलिंग की बात करें, Shane Warne, Jason Gillespie, Glenn McGrath, Brett Lee, कोई एक जाता था, माइक कास्प्रोविच, कोई एक जाता था तो दूसरा विकेट लेता था। उनकी बाउंसर इधर से निकलती थी, इधर से निकलती थी। लेकिन सेकंड टेस्ट यहाँ पे इंडिया जीत जाता है और तीसरा टेस्ट भी इंडिया जीत जाता है और श्रृंखला 2-1 से इंडिया जीत जाता है। इसी के साथ यहाँ पे उस, उस दौर का मीडिया australia को इतना आड़ो हाथ लिया कि क्या ही कहना कि इतनी बड़ी टीम जो 16 टेस्ट मैच लगातार जीत के 17वां टेस्ट मैच जीत के कगार पे खड़ी थी, उनका घमंड सौरव गांगुली की टीम ने तोड़ा। स्टीव और मैकग्राथ के आंखों में आंसू आ गया उस सीरीज के बाद, क्योंकि उस सीरीज उनको हारना ही नहीं था। यहाँ पे बात थी भारत के जज्बात की। भारत भी जानता था वो टेस्ट मैच जीतने के बाद, उस सीरीज जीतने के बाद भारत ने कभी पलट के नहीं देखा और उसके बाद विदेश में भी जाके भारतीय टीम विपक्षी को हराने में सक्षम रहा है। उसके बाद इतिहास बदल गया। लेकिन वो मलाल आज तक है कि स्टीव वॉ की टीम के आंखों में आंसू आ गए कि हम 30 साल बाद यहाँ पे जीतने की कगार थे, लेकिन हमने ये सीरीज़ नहीं जीता। भारत ने उस सीरीज़ को इतनी दुर्गति से australia को हराया जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर पाते, क्योंकि उस समय australia को हराना मतलब उस, उस दौर में कोई सोच भी नहीं सकता था australia की कोई शिकस्त कर दे, इतनी ज़बरदस्त टीम थी। australia ने 10 साल क्रिकेट पर राज किया है, लगातार 3 विश्व कप जीता है, 2003 का जीता, 2007 का जीता, 1999 का जीता। तो इस तरह से australia एक टीम उस दौर की सबसे महान उनका एरा था, वो जीत पे जीत, जीत पे जीत। और सबसे बड़ी बात यह था कि ना australia को उस समय 16 टेस्ट मैच का गुरूर था, 16 टेस्ट मैच जीत चुकी थी और वो अपने आप को बेताज बादशाह समझने लग गई थी। लेकिन इंडिया भी कम।